नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से। अगर आप अपनी लाइफ में कुछ नया सीखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। दोस्तों, इस संसार में कोई भी ऐसा प्राणी नहीं होगा जो धन की इच्छा ना रखता हो। हर कोई यही चाहत रखता है कि उसके पास इतना सारा धन हो कि वह उससे अपनी सभी इच्छाएं पूर्ण कर सके। कुछ लोग होते हैं जिनके पास पैसे ज्यादा दिन तक नहीं टिक पाते। दोस्तों, ऐसा माना जाता है और कहा भी जाता है और कई लोगों ने प्रमाण भी देखा है कि भगवान के घर देर है लेकिन अंधेर नहीं है। दूसरी तरफ यदि बहुत सारा नहीं तो कम से कम इतना धन होगी कि वो अपना गुजारा कर सके। धन को प्राप्त करने के लिए कुछ लोग सही राह चुनते हैं, वो धन पाने के लिए कड़ी मेहनत करते हैं, परंतु कुछ लोग छल कपट का सहारा लेकर अति शीघ्र धन कमाने की कामना करते हैं। दोस्तों, अगर आप भगवान की नित्य भक्ति करते हैं तो निश्चित तौर पर आपके जीवन के अंदर बदलाव आते हैं, अर्थात आप अपने जीवन में उन तक पहुंच जाते हैं जिनकी जून तक पहुंचने का आपने स्वप्ने देखा है। आज हम उसी बारे में आपको बताएंगे। अगर आप मेहनत के साथ साथ छोटे से उपाय करते हैं तो उसका लाभ आपके जीवन के अंदर बढ़ जाता है। जीवन में जैसा आप चाहते हैं वैसा आपको प्राप्त होता है। आज हम आपको बताएंगे रसोई के अंदर जो आटा होता है उसके उपाय। दोनों समय गेहूं के रोटी या किसी भी तरह के आटे की अगर आप रोटियां खाते हैं तो यह उपाय मालामाल बना सकता है, आपके जीवन से कंगाली को दूर भेज सकता है। दोस्तों, परिवार जहां आय के स्रोत अच्छे हैं और बावजूद वहां पर धन से जुड़ी परेशानियां रहती है, ऐसे में अचानक कोई विपदा आती है तो जमा किया गया धन भी खर्च हो जाता है और व्यक्ति गरीब होने लगता है। जहां पर आपने सोचा नहीं उन जगहों पर खर्च हो जाता है। आपके परिवार के सदस्यों के बीच हमेशा एक कलह का कारण बनी रहती है, आपकी अन्य इच्छाएं पूरी नहीं हो पाती, आपको आर्थिक परेशानियां झेलनी पड़ती है। इसलिए आपको इन उपायों की जरूरत होती है ताकि आपके परिवार के अंदर खुशियां बनी रहे। आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करते हैं, जरूर करिएगा, दोस्तों को शेयर कर दीजिएगा और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। आप उपाय कैसे करें दोस्तों, जब आप चक्की आटा पीसने जाए तो शनिवार के दिन का आपको चयन करना चाहिए। शनिवार के दिन घर के अंदर आटा पीसवाना बहुत अच्छा माना जाता है। आपको क्या करना है कि उसमें काले चने डालने हैं। दोस्तों, गुरु ग्रह धन के लिए बहुत ही अच्छा कारक माना जाता है। आपको 100 ग्राम काला चना, 100 पत्ते तुलसी के होने चाहिए। चक्की का आटा घर के सभी सदस्य इस्तेमाल करें। इस उपाय से आर्थिक तंगी दूर होती है, घर के अंदर खुशहाली देखने को मिलती है। विवाह के योग नहीं बन पा रहे हैं, परिवार के सदस्य शादी नहीं हो पा रही है या फिर मनचाही नौकरी नहीं मिलती है तो आपको यह उपाय करना चाहिए। आपको क्या करना है कि गेहूं के आटे के अंदर थोड़ी सी हल्दी मिलाकर गुरुवार के दिन गाय को खिलाएं। इससे घर की नकारात्मक ऊर्जा खत्म होकर धन का आगमन होता, पैसा नहीं रुकता, तो इससे जल्द ठीक हो जाएगा। इसके अलावा प्रतिदिन आपको चींटियों का आटा देना भी लाभकारी होता है। कोई भी चिंटू का स्थान जहां पर सर्वाधिक चींटियां आती हो वहां पर चींटियों को आटा और चीनी खिला देनी है। इससे वो कार्य बन जाता है जिस व्यक्ति का मन नहीं लगता। इतना प्रभावशाली यह उपाय बताया गया है, तो इसको कीजिए और आपके जीवन में फायदा देखी है। उम्मीद है ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। आज के लिए बस इतना ही दोस्तों। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करिएगा, दोस्तों को शेयर जरूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर आइएगा ताकि आने वाला नॉलेजेबल वीडियो आपको सबसे पहले मिले। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।